अभी तक हमने उन संख्याओं को जोड़ने का अभ्यास किया है जिन्हें हम छोटी संख्याएँ समझते हैं। उदाहरण के लिए यदि तीन जमा दो जोड़ना हो तो हम कल्पना कर सकते हैं कि मेरे पास तीन नींबू हैं, एक, दो, तीन। और यदि मुझे इन तीनों नींबुओं में मान लो दो नींबू और जोड़ने हो तो अब मेरे पास कुल कितने नींबू हुए? ये तो हमने पिछले वीडियो में ही सीखा है। इस हिसाब से हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच नींबू हैं। इस तरह तीन जमा दो बराबर पाँच। हमने ये भी देखा है कि यदि हम दो जमा तीन जोड़ें तो भी जवाब वही आता है। यह समझना आसान है। ये वही है जिससे हमने शुरुआत की थी। यानी आपके पास दो नींबू हैं और इनमें तीन नींबू जोड़ते हैं तो आपके पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच नींबू ही होते हैं। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन से क्रम में जोड़ते हैं। हर हाल में आपके पास पाँच नींबू ही होंगे। इस तरह जोड़ना गिनती करके जोड़ने जैसा ही है। पिछले वीडियो में हमने संख्या रेखा का तरीका भी देखा था। बुनियादी रूप से दोनों तरीके एक ही हैं। संख्या रेखा वह रेखा है जिस पर सभी संख्याएँ क्रम में लिखी जाती हैं। इसे चाहे जितनी दूर तक ले जा सकते हैं, लाख, दस लाख, करोड़, अरब या और आगे भी जा सकते हैं और हम इतना ही पीछे की ओर भी जा सकते हैं। आगे किसी वीडियो में आप शून्य से छोटी संख्याओं के बारे में भी जानेंगे। तो हम शून्य से शुरुआत करते हैं। यहाँ शून्य का मतलब है कुछ नहीं। यदि मेरे पास शून्य नींबू हैं तो इसका मतलब मेरे पास नींबू नहीं है। तो शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। आइए हम काफी दूर तक जाते हैं, बारह। इस तरह से मैं संख्या रेखा का इस्तेमाल कर सकता हूं, तेरह, चौदह। मैं इसे जारी रख सकता हूं, लेकिन इस अभ्यास के लिए चौदह तक काफी होगा। चलिए अब प्रश्नों को हल करने के लिए हम संख्या रेखा का इस्तेमाल करते हैं। तो आप देख सकते हैं तीन जमा दो तीन से शुरू होता है और फिर इसमें दो जोड़ते हैं या तीन से दो अंक आगे बढ़ते हैं। और इस आगे बढ़ने या संख्या रेखा पर जोड़ने का मतलब है दाएँ तरफ या आगे दो अंक बढ़ना, यानी दो अंक जोड़ना। मैं इसे यहाँ नारंगी रंग से लिखता हूँ। तो चलिए हम दो आगे बढ़ते हैं या दो की छलांग मारते हैं और पांच तक पहुँचते हैं। पिछली बार भी हम ठीक यहीं पहुँचे थे। यदि हमारे पास तीन नींबू हैं और इसमें हम एक जोड़ें तो हमारे पास चार नींबू हो जाते हैं और हम एक और नींबू जोड़ें तो हमारे पास पाँच नींबू हो जाएँगे। और जब आप यह तरीका देखते हैं जिसमें हम इसका क्रम बदलते हैं तो हम दो से शुरुआत करते हैं और तीन जोड़ते हैं। यहाँ वे नींबू या कुछ भी हो सकते हैं।
तो हम इसमें तीन जोड़ने वाले हैं। एक, दो, तीन। और जैसा हमने सोचा था, हमें वही परिणाम मिला। हमें फिर से पाँच उत्तर मिलता है। अब मैं यहाँ जो करना चाहता हूँ, वह थोड़े मुश्किल सवाल हल करने के बारे में है। यहाँ मैं आपको थोड़ी बड़ी संख्याओं का अभ्यास करवाना चाहता हूँ और इसके बाद अगले वीडियो में हम थोड़ा अधिक गहराई में जाएँगे और जानेंगे कि दरअसल संख्याएँ होती क्या हैं। लेकिन पहले हम कुछ अभ्यास करते हैं ताकि समझ सके कि बड़ी संख्याओं वाले जोड़ के सवालों को आप कैसे हल करेंगे। पहले मुझे इसे जामुनी रंग में लिखने दें। अच्छा चलो मैं मान लो मैं नौ जमा तीन जोड़ना चाहता हूँ। नौ जमा तीन, इसे हम दो तरीकों से कर सकते हैं। हम फिर से गोले या सितारे बना सकते हैं। मैं सितारे बना रहा हूँ। एक, दो, तीन, चार। मेरे सितारे टिमटिमा रहे हैं। पाँच, छ, सात, आठ, नौ। ये नौ सितारे हैं और मैं इनमें तीन सितारे जोड़ता हूँ। तो मैं जोड़ता हूँ एक, दो, तीन सितारे। इसके बाद आपको इन सितारों को गिनना पड़े तो आप कहेंगे, मुझे इसे किसी अलग रंग में लिखने दें। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। अब मेरे पास बारह सितारे हैं। इस तरह आप कहेंगे कि नौ जमा तीन बराबर बारह। यह बारह के बराबर है। आप यदि संख्या रेखा को देखें तो आप नौ से शुरू करते हैं, यानी आपके पास नौ सितारे हैं, और आप इनमें एक, दो, तीन सितारे और जोड़ते हैं तो आपके पास बारह सितारे हो जाते हैं, जो कि वही जवाब है जो हम पहले हासिल कर चुके हैं। जब आप बड़ी संख्याएँ जोड़ते हैं तो भी यही विधि अपना सकते हैं। मैं आपका ध्यान इस अंतर की ओर दिलाना चाहता हूँ कि यहाँ उत्तर दो अंकों में है, इसमें एक और एक दो है। मेरा ख्याल है कि आप संख्या बारह को अच्छी तरह से पहचानते हैं, लेकिन अब मैं यह चाहता हूँ क्या होता है जब आप और ज्यादा जोड़ना शुरू करते हैं। जब आप ऐसी ही दो अंकों की संख्याएँ जोड़ना चाहें, जब आप ऐसी ही दो अंकों की संख्याएँ इस तरह जोड़ना चाहें। उदाहरण के लिए मान लो यदि हम, अगर हम 27 में हम्म, कितना कितना मान लो 15 जोड़ना चाहें। अब यदि आपके पास समय है तो आप 27 गोले बना सकते हैं और फिर 15 गोले और बना सकते हैं और बाद में सारे गोलों की कुल संख्या गिन सकते हैं। या फिर आप एक इतनी लंबी संख्या रेखा खींच सकते हैं जो बता सके 27 जमा पंद्रह कितना होता है। इस तरह ये असल में एक बहुत बड़ी संख्या होगी, लेकिन ऐसे तो आप संख्या रेखा पर ही लगे रहेंगे। तो मैं आपको एक ऐसा तरीका दिखाता हूँ जिसमें आपको बस अपना जोड़ याद रखना है, और अगर आप इसे याद नहीं रख पाते हैं तो कम से कम इतना तो सीख जाएँ कि इनकी तुलना में छोटी संख्याएँ हल कर सकें। छोटी संख्याओं के सवाल हल करने के बाद आप बड़ी संख्याओं वाले सवाल भी हल कर सकते हैं। ये मजेदार होगा। जैसे जैसे आप जोड़ते जाएँगे तो मैं आपको बताता चलूँगा कि इसका क्या मतलब है। यहाँ आप हर अंक को देखें। सबसे दाहिनी ओर के स्थान को इकाई का स्थान कहते हैं। और हम इसे इकाई का स्थान क्यों कहते हैं? क्योंकि 27 में 20 धन 7 इकाइयाँ हैं, यानी कि 20 धन 7, यानी कि 20 और 7 इकाइयाँ। आप इसे 20 जमा 7 के रूप में भी देख सकते हैं। और ये स्थान दहाई का स्थान कहलाता है। यह दहाई का स्थान क्यों कहलाता है? मेरा मतलब वह स्थान जहाँ दो लिखा गया है, क्योंकि यहाँ दो रखने का मतलब है दो दहाइयाँ। संख्या 20 का मतलब दो दहाइयाँ। यदि मेरे पास 10 पैसे हैं और आप मुझे 10 पैसे और देते हैं तो मेरे पास 10 पैसे के दो सिक्के या 20 पैसे हो जाएँगे। तो यह हुआ दहाई के स्थान का मतलब। मैं आपको उलझन में न डालकर बस यह दिखाना चाहता हूँ कि ऐसे प्रश्नों को कैसे हल करें। इन्हें हल करने का तरीका है कि आप केवल इकाई के स्थान के अंकों को देखें और पहले उन्हें जोड़ें। तो मैं सात और पाँच को जोड़ने वाला हूँ। तो ये रहा सात और पाँच। उम्मीद है कि आप इसे मन ही मन में कर सकते हैं, यदि नहीं तो आप संख्या रेखा पर देख सकते हैं। आइए हम संख्या रेखा पर देखें। इस तरह यदि आप सात जोड़ते हैं, यदि आप सात को लेकर इसमें पाँच जोड़ते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, संख्या रेखा पर हम बारह पर पहुँच जाते हैं। या आपने पाँच से शुरुआत की और उसमें सात जोड़े तो भी आप बारह पर पहुँचते हैं। हमें पता है सात जमा पाँच बराबर बारह। हम कहते हैं कि सात जमा पाँच बराबर बारह। और अब यह एक नई चीज हुई। अभी तो आपको यह थोड़ा रहस्यपूर्ण, थोड़ा जादुई लग सकता है, जो अगले वीडियो में आपको पता लगेगा। हम लिखते हैं या हम लिखना चाहते हैं बारह, सात जमा पाँच है बारह, लेकिन हम यहाँ सिर्फ दो ही लिखते हैं और एक आगे ले जाते हैं बारह एक दो। हमने वहाँ दो लिखा है लेकिन यहाँ हमने एक लिखा, ठीक। अभी मैं आपको इसे इस तरह लिखने का एक सरल कारण बताता हूँ। इसका एक सही कारण मैं आगे समझाऊँगा। सीधा कारण यह है कि यहाँ पर केवल एक अंक लिखने की जगह है और बारह दो अंकों की संख्या है, इसलिए हम उस एक को रखने के लिए किसी और जगह के बारे में सोचते हैं। बारह बिल्कुल वैसी ही संख्या है जैसे दस जमा दो, ठीक। इस तरह यदि हम कहें सात जमा पाँच बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बारह, जो ठीक ऐसे है जैसे दो इकाइयाँ और एक दहाई, ठीक। दो इकाइयाँ जमा एक दहाई जमा एक दस जमा एक दहाई। इस तरह हम एक दस को दहाई के स्थान पर रखते हैं। इस तरह सात जमा पाँच कहने का हमारा मतलब है एक दहाई जमा दो इकाइयाँ। यदि आपको यह उलझाता है तो केवल यह कहें कि मैंने इकाई के स्थान पर दो लिखा है और एक हासिल लगाया है। फिर आप यही क्रिया दहाई के स्थान पर करते हैं। आपने जोड़ा एक जमा दो जमा एक, इसे हम संख्या रेखा पर करते हैं। यह मजेदार है, आइए देखते हैं। एक जमा दो, चलिए शुरू करते हैं। इसे मैं गुलाबी रंग में लिखता हूं। तो हम एक से शुरू करते हैं। हम इसमें दो जोड़ रहे हैं, एक जमा दो। हम एक अपने बारह से लेते हैं, एक जमा दो। इस तरह आप एक दो तक जाते हैं और तीन पर पूरा करते हैं। फिर आप एक और जोड़ते हैं, तो एक जोड़ने के साथ आप चार पर पहुंचते हैं। इस तरह आप बयालीस पर पहुंचे। वैसे ये स्पष्ट है ना, क्योंकि हमें बयालीस के लिए किसी संख्या रेखा की जरूरत नहीं पड़ी और ना ही हमें बयालीस चित्र बनाने की जरूरत पड़ी। केवल यह जान लेने पर कि सात जमा पांच कितना होता है और एक जमा दो जमा एक कितना है, हम यह जानने में सफल हुए कि सत्ताईस जमा पंद्रह बराबर बयालीस। आइए हम एक और उदाहरण लेते हैं। मुझे अठहत्तर जमा हम्म, तीन जोड़ना है। हम फिर से वही क्रिया दोहराते हैं। हम बस इकाई का स्थान देखते हैं। इस तरह हम देखते हैं आठ जमा तीन कितने होते हैं। उम्मीद है कि अब हम इसे मन ही मन कर सकते हैं, परंतु जरा इस बारे में कल्पना करें। आठ जमा एक बराबर नौ, आठ जमा दो बराबर दस, आठ जमा तीन बराबर होगा ग्यारह। आसानी से समझने के लिए आप इसे संख्या रेखा पर भी कर सकते हैं। तो आठ जमा तीन बराबर ग्यारह। तो हम ये समझ ले पहले, आठ जमा तीन बराबर ग्यारह। इस एक को हम यहाँ रखते हैं और दूसरा एक हासिल ले जाते हैं, क्योंकि ग्यारह में एक दहाई और एक इकाई, यह ग्यारह है। इसके बाद हम दहाई के स्थान पर जोड़ते हैं। एक दहाई जमा सात बराबर आठ दहाइयां। इस तरह अठहत्तर जमा तीन बराबर इक्यासी। अब मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, आपको हमेशा संख्याओं का हासिल नहीं ले जाना होगा। यह केवल तभी करेंगे जब इनमें से किसी एक का उत्तर एक अंक से ज्यादा है। ग्यारह दो अंकों की संख्या है। जैसे उदाहरण के लिए, यदि मेरे पास छप्पन जमा दो है, यहां मैं कह सकता हूं छह जमा दो बराबर आठ, ठीक? उम्मीद है हम यहां अच्छा अभ्यास कर रहे हैं, इसलिए छह जमा दो बराबर आठ। और इसके बाद मुझे इस पांच में जोड़ने के लिए कुछ नहीं करना है, इसलिए मैं केवल पांच को यहाँ नीचे ले आता हूँ। इस तरह छप्पन जमा दो बराबर अट्ठावन, बिल्कुल उसी तरह। असल में आप संख्या रेखा पर भी यह कर सकते थे। यदि आप इस तरह संख्या रेखा खींचते तो इसमें शून्य कहीं दूर बाईं ओर होता। लेकिन यदि मान लो मेरे पास पचास है, नहीं मेरे ख्याल में आपके पास उनचास है, तो आप बाईं ओर जाते, लेकिन यहाँ आपके पास है इक्यावन, बावन। मुझे कुछ बड़ी संख्या से शुरू करने दे क्योंकि मेरे पास स्थान की कमी होगी। मुझे शायद पचपन, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ से शुरू करने दें। मैं दोनों दिशाओं में जा सकता हूँ, लेकिन यदि हम ठीक छप्पन से शुरू करें और उसमें दो जोड़ें तो पहले हम एक स्थान और दो स्थान आगे बढ़ते हैं और हम अट्ठावन पर पहुँचते हैं। इस तरह हम इस प्रश्न को हल कर सकते हैं।